मित्रों आप सभी जानते हैं कि भारती राजनीत के चिर युवा और चिर व्याकुल नेता के पीछे उन्मत चिर विग्न संतोशी पार्टी किसी भी अच्छे से अच्छे अनुष्ठान में विग्न उत्पन करके कैसे संतोश प्राप्त किया जा सकता है उस प्रवित्त की परचायक कॉंग्रेस पार्टी के साथ पता नहीं कौन सी समस्या है कि भारत का इतिहास जब जब करवट ले रहा होता है तब तब वो उस अवसर के साथ खड़े न होकर उसका बहिशकार करते हैं अभी हाल में आपने देखा चंद महिने पहले की बात है पिछले वर्ष की नई संसत भवन के उधगाटन का बहिशकार किया भई नई संसत भवन डेड़ सो वर्षों तक चलेगी इसका भारती जनता पार्टी अत्वा भारत के कर संदचना में टैक्स स्ट्रक्चर में एतिहासिक पैरडाइम शिफ्ट हुआ उसका बहिशकार किया जी ट्वेंटी अभी अभी हुआ पहली बार ऐसा हुआ कि 20 राष्टा ध्यक्ष और दुनिया के सबसे शक्तिशाली 20 देशों के राष्टा ध्यक्ष भारत में जाए क्योंकि मैं पुना विरंबरता से कह दू कि नॉन एलाइन समिट भी हुआ था पर नॉन एलाइन समिट उसमें वर्ल्ड का पावर सेंटर नहीं माना जाता था जी ट्वेंटी इस कंसीड़ेट पावर सेंटर उसमें महमहिम राष्टपत की द्वारा दिये गया भोज क भारत की शक्ति का कितना बड़ा उद्वाव था हमारे पूर्व राष्टपती रामनात कोविद जी और द्रोपदी मुर्मू जी के अभीभाशन का भैसकार किया जबकि वो हमारे राष्ट के प्रथम नागरिक है परन्तु ये एक संयोग की बात थी देखिए एक अनुसू उचित जात से थे एक अनुसूचित जन जाती से थी इसके बहुद आपने वैशकार किया और अभी बाशन का भैसकार करके आपको मिलना क्या था ये भी बहुत इस पश्ट था याद करिए कारगिल विजय दिवस 2004 के बाद 2009 तक नहीं होता था क्यों कॉंग्रेस ने वैशका 1990 में पोकरण विसफोर्ट हुआ अटल विहारी बाचपेई जी की सरकार के नितुर्त में कॉंग्रेस ने दस दिन तक बयान ही नहीं दिया और फिर उसके बाद भी नकारत प्रकार की प्रक्रियाएं जबकि भारत ने पहली बारे कहा था कि वी आफ डिकलेर्ड नाउ वी वर्तन था परंतु उसके भी विरोध में खड़े हो गए और तो और पूर्वर आश्ट्रपति प्रणों मुखर जी जी जो आफी की पार्टी के थे उनके भारत रत्न समारों का भहिशकार कर दिया इसी भहिशकार भहिशकार के चलते हुए जनता भी कमशा उनको सत्ता से भ प्रान प्रतिष्ठा होने जा रही है और उस समय एक बार पुनह कॉंग्रेस ने अपनी उसी प्रवत्ति के नुरू क्योंकि ये भारत की इतिहास का इतिहासिक पल है यदि आजादी आच सो साल की गुलामी के बाद हमें मिली थी 1947 में यदि भी कॉंग्रेसी कहते हैं 200 साल की गुलामी हम कहते हैं 800 साल की गुलामी तो ये 500 साल के संघर्ष के बाद भारत का वहस्वाभिमान उभर कर सामने आने जा रहा है जिसके की लिए सरदार पटेल ने कहा था सोमनात मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा की समय कि जब जब भारत सोतंत्र हुआ था तो सोमनात की अट् पश्ट करना चाहता हूँ कॉंग्रेस अपनी प्रवित्ति की अनुरूप है मैं आप लोग के सुलब संघ्यान के लिए कोट करना चाहता हूँ कि जब सोमनात मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा हो रही थी तो जबालाल नहरू जी ने 24 अपरेल 1951 को जाम साहब दिगविजे सि यानि लाइक टेकनिकली दे चीफ मिनिस्टर और उन्होंने जब इन्वाइट किया तो नहरू जी ने क्या लिखा था मैं बताना चाहता हूँ इसलिए कि कॉंग्रेस उसी परमपरा में चली आ रही है उन्होंने लिखा कि इस कठिन समय में समारो के लिए मेरा दिल्ली से आन राज़्ट्र पति और मेरे कुछ मंत्री और राज प्रमुक के नाते आप सोमनात के इस समारो से जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि मेरे देश की प्रक्तिके या नुरूप नहीं है और इसके परिणाम अच्छे नहीं होंगे ये 24 अप्रेल 1951 सोर्स है सेलेक्टेड वर्क्स अफ जवाल अनहरू सिरीस टू वॉलूम 16 पार्ट वन बस वही तो परंपरा थी उसके बाद इंद्रा जी के जमाने में गोरकशक संतों पे गोलियां चली इंद्रा जी के जमाने में 1976 में जब रूटीन खुदाई में राम मंदिर के खंबे निकल लए थे तो वाम पंती त्यासकारों के दवाओं में रुकवा दिया गया राजीव जी के जमाने में कारसेवकों के हत्या करने वालों का समर्थन हुआ पीवी नरसे माराओ जी के जमाने में पता नहीं क्या क्या हुआ वह आपको पता है और सोनिया जी के जमाने में आते रामकालपनिक होने का हलफ नामा तक हो गया यानि यह बहुत साफ है कि यह प्रवत्ती जो आज कॉंगरेस ने दिखाई है एक मौका था कि आज आप अपने को बदल कर दिखा सकते थे परंतु आपने ऐसा नहीं किया परंतु मैं एक और बात इसपश्ट करना चाहता हूँ ये नहरू की कॉंग्रेस है ये गांधी की कॉंग्रेस नहीं है क्योंकि महात्मा गांधी का तो राजनेतिक दर्शन था राम राज्य महात्मा गांधी का नित्यका भजन था रगुपति राघव राजा राम महात्मा गांधी की समाधी पे लिखा हुआ है हे राम और आज उस राम राज्य की प्रान प्रतिष्ठा का प्रारंब हो रहा है श्री गणेश हो रहा है और आप उसके साथ नहीं खड़े हैं इसका मतलब बहुत साफ है कि ये गांधी की कॉंग्रेस और नहरू की कॉंग्रेस का अंतर भी अब बिलकुल साफ हो गया है और आज इस अवसर को जो इन्होंने अपने हाथ से गवाया है ये कॉंग्रेस के अंदर का भारती ये संस्कृती हिंदू धर्म और हिंदुत के प्रती जो विरोध है उसको दर्शाता है अब बताईए इससे अदा क्या होगा कि श्री राम जन्भूमी केस में जो बाबरी मस्जित पक्ष के पक्षकार इकबाल अंसारी थे उनको इन्वाइट किया गया है ये हिंदु धर्म की महान उदारता के परंपरा के अनुरूप है गोली चलाने वालों को भी इन्वाइट किया गया बताईए वो आने को तैयार है जो मुख्य पक्षकार थे मगर चंद कटरपन्ती वोटों की तिजारत की गला काट प्रतिस्परधा में कॉंग्रेस और कॉंग्रेस गोत्र के सारे दल कॉंग्रेस की परंपरा के सारे दल आज हाहाकार मचाने को तैयार है तो आपने गिंदी में कहवा सुनी होगी न कि मुद्दई सुस्त गवाचुस्त यहां तो मुद्धई साथ में आके खड़ा हो गया है मगर इसके बावजूद इन लोगों के मन में अभी भी वहलोभ दिखाई पढ़ रहा है तो मैं कह सकता हूँ की एक कहवत होती है की राम नाम कड़वा लगे और प्यारा लागे दाम तो दुविधा में दोनों गए नमाया मिली नराम इस पष्ट कर देना चाहता हूँ इस प्राण प्रतिष्ठा का भहिश्कार करके कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस की परंपरा कॉंग्रेस गोत्र के जितने दल हैं उन्होंने इस पष्ट कर दिया है कि वो राजनेत्रिक दृष्टी से निश्पान तो होते ही जा रहे थे अब उनकी प्रतिष्ठा भी समाप्त हो गई श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रतिय आपके मन में जो भी इर्शा है, द्वेश है इन्फिरियाटी कॉंप्लेक्स है उसको लेकर आप भारत के विरोध तक चले जाते थे आज भगवान के विरोध तक चले गए इसलिए मैं ये भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि एक बार श्रीरामजन भूमी ट्रस्ट ने जब इन्वाइट किया था तो उन्हें सद्बुध्याई होती तो शायद वो अपने पूर्व कर्मों का परिशकार करने के लिए आ जाते हैं वैसे कॉंग्रेस पार्टी के अंदर ही कई नेता इसका विरोध कर रहे हैं क्योंकि शायद उनके मन में ये भी हो वो जो एक पुराना भजन है ना पैली चादर ओड के तेरे द्वार पे कैसे आऊं क्योंकि इतने पाप किये हुए हैं उन्होंने पर उन्तों आज उस पाप के परिमारजन का अवसर था वो भी आपने छोड़ दिया है तो इसके लिए मैं रामचरित मानस की एक चौपाई कहता हूं कि आकाश से जल मतब जो बादल है अमरत तुले जल क्यों ना बरसा दे बेंत का जो वर्क्ष होता ना उस पे फूल नहीं उकते कभी बेंत पे फलो फूल नहीं आते बैंबू जिसको कहते हैं उसी प्रकार विरंच अर्थात ब्रह्मा जी के जैसा भी आपको योग्य गुरू मिल जाए फिर भी जो मूर्ख लोग होते हैं उसे शब्दशाना कहा जाए मूर्ख लोग होते हैं उनके हर्दे में चेतना नहीं उत्पन होती तो कहा गया है जदप सुधा बरसहीं जलद फूले ही फ़ले ही नबेद जो गुरू मिले ही विरंचिसम मूर्ख हर्दे नचेत इस कहरण से उनके हर्दे में ये चेतना नहीं आपा रही है पर अन्तु मैं पुना इस पष्ट करना चाहता हूँ कि हर एतिहासिक अवसर का विरोध करते करते कॉंग्रेस ने आज भारत भारतियता कि स्रिष्टतम मूल्यों के पृतीक भगवान स्री राम के मंदिर की प्राण पृतिष्ठा का बहिश्कार करके ये दर्शा दिया है कि उनके लिए राजनीती और राजनीत में भी कटर पंत की राजनीती हम किसी समुदाय की बात नहीं करें कटर पंत की राजनीती अधिक महत्वपून है और राष्ट के आदर्श और प्रेणा कम महत्वपून है इसलिए मैं ये भी कहना चाऊंगा कि भगवान राम वो आदर्श है जो सभी मत संपरदायों के लोग बांगते है दुनिया का सबसे बड़ा बौद देश थाइलेंड का राजा टाइटिल होल करता है किंग रामा दे टेंथ सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडोनेशिया में पृतिशत के हिसाब से भारस से यादा रमायन होती हैं सारे पात्र मुस्लिम होते हैं लगबक साथ पृत्यत देश जहां लोग जहां नास्तिक हैं वहां साउथ कोरिया की लेडी मानती है कि उसका वंश परंपरा भगवान राम से है परंतो अफसोस की बात यह है कि यहाँ पर जो लोग अपने को गांधी का स्वेंभूत रादिकारी कहते हैं वो इसके विरुद्ध खड़े हैं अफसोस की बात यह है कि आज तक उन्होंने अपने बाकी कर्मों के लिए कभी माफी नहीं मांगी है मगर यहाँ पर उनको विरुद्ध नजरा रहा है तो इसलिए मैं इस पश्ट रूप से कॉंग्रेस से कहना चाहूंगा कि आप इसके द्वारा यह साफ इस पश्ट कर दीजिए कि अब आप अपने पुराने बयान पे कायम है कि नहीं श्री पीवी नर्समाराव ने दिसंबर 1992 में कहा था नहीं वह तथा कतिद मस्जिद दुबारा बनवाएंगे वो बयान से तो भैशकार किया नहीं अपना विड्रॉ किया नहीं और इससे विड्रॉ कर रहे हैं यह दर्शाता है कि कॉंग्रेस के अंदर की मूल प्रवत्ति क्या है